मेरठ में सैकड़ों गरीबों को मिलने वाली प्रधानमंत्री आवास योजना की मदद एक साल से रोक दी गई है। पक्के घर के भरोसे में गरीबों ने अपना मकान ढा दिया, लेकिन कड़कड़ाती ठंड के दिन झोपड़ियों में गुजारने पड़ रहे हैं। केंद्र सरकार से मिलने वाली प्रधानमंत्री आवास योजना की मदद पहले कोरोना और फिर अफसरों की लापरवाही के चलते अटक गई है। मेरठ के शहरी और ग्रामीण इलाकों में ऐसे सैकड़ों गरीब हैं जो एक साल से सरकारी मदद के इंतजार में है। प्रधानमंत्री आवास योजना के पात्र घोषित किए जाने के बाद इन्हें सरकारी मदद की पहली किश्त मिली तो मौजूदा कच्चे घरों को जमींदोज करके पक्के मकान बनाना शुरू कर दिया, लेकिन दीवारें तक ही बन पाई और सरकारी मदद रुक गई। एक साल से जिले के अफसरों ने इस योजना के पात्रों को फूटी कौड़ी नहीं दी है। नतीजन अब गरीबों का आशियाना खुला आसमान है, चाहे दिन बारिश के हो या फिर कड़कड़ाती ठंड के।
भाई कम बढ़ती तकरीबन एक साल पचास हज़ार रुपये वो हो गया, जिसमें से दस हज़ार रुपये सभासदों ने ले लिए कि अधिकारियों को जाएंगे और उसके बाद में पचास हज़ार आन के हमारी डीबी से भर गई है। इस पन्नी में रह रहे हैं यहाँ। ये किराए का मकान है हमारा, जिसमें हम रह रहे हैं अब अयाज खां का।
गरीबों के घरों में बुजुर्ग भी है और मासूम बच्चे भी, मगर पाँच से सात डिग्री सेल्सियस की ठंडी रात पॉलीथीन की छत के तले गुजारना उनकी मजबूरी है। छोटे बच्चे पूरी तरह कपकपाते रहते हैं, लेकिन माँ बाप के पास कोई चारा नहीं होता। एक साल में दर्जनों बार प्रधानमंत्री आवास योजना के यह लाभार्थी गरीब जिले के लेकर मंडल तक के अफसरों की चौखट पर फरियाद कर चुके हैं, मगर मदद नहीं आई।
दरअसल ये पीएम आवास योजना थी, प्रधानमंत्री आवास योजना। उसके तहत 780 मकान यहाँ पर पास हुए थे, स्वीकृत हुए थे और जिसमें से तकरीबन 500 कुछ लोगों की दो किस्तें आ चुकी हैं।
मुझे खुद मालूम नहीं है कि क्या कारण है और मैं भी एक व्यक्तिगत तौर पर डूडा ऑफिस कई बार जा चुकी हूँ और शिकायत कर चुकी हूँ कि इतनी लंबी चौड़ी शीत लहर चल रही है, ठंड पड़ रही है, बुज़ुर्ग और बच्चों के लिए काफ़ी नुकसानदायक बन चुकी है ये चीज़। लेकिन वो लोग मेरी कोई सुनवाई मेरी नहीं कर रहे तो आम आदमी की तो कोई बिसात ही नहीं है कि उनकी कोई सुनवाई होगी वहाँ पर।
काफ़ी दिनों से शासन स्तर से जो है हमारे मुख्यालय को पैसा नहीं मिला था, करीब दो तीन महीने से, लेकिन इधर शासन स्तर पे से पैसा हमारे मुख्यालय सूडा को मिल गया है। इस जो भी किस्तें लाभार्थी के नहीं जा पा रही थी, इस सप्ताह मेरे सारे लाभार्थियों के खाते में।
अफसर पहले कोरोना वायरस महामारी के दौर को बजट रुकने का सबब बताते रहे, लेकिन लॉकडाउन खुलते हुए भी महीनों बीत गए। अब अफसरों के पास कोई तर्क नहीं है, इसलिए हफ्ते दर हफ्ते मियाद बढ़ती चली जाती है। INBCN news के लिए मेरठ से राशिद खान की रिपोर्ट।